कह रहा है कि A plus B by C छः बटा पाँच है, B plus C by A नौ बटा दो है, तो A plus C by B क्या होगा? स्टैंडर्ड सवाल है सर। देखो इसको अगर सम करोगे डिनोमिनेटर न्यूमरेटर को आपको A plus B plus C मिल जाएगा, यहाँ सम करोगे तो फिर से A plus B plus C मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ वैल्यू ग्यारह आ रही है, यहाँ वैल्यू ग्यारह आ रही है, इसका मतलब क्या है, इससे आप डायरेक्टली ए बी सी की वैल्यूज निकाल सकते हो। ग्यारह ग्यारह बराबर है पहले से, नहीं होते तो करते, बराबर ऑलरेडी हैं। तो अब देखो यहाँ से आपको वैल्यू मिल गई कि ए की वैल्यू कितनी है दो, सी की वैल्यू कितनी है पाँच, और अगर ये मालूम है सी की वैल्यू पाँच है तो बी की वैल्यू कितनी हो गई चार, ठीक है। तो हो गया आंसर, आपके आंसर आ गया। आपको निकालना है A plus C by B, तो A plus C by B आपने निकाला तो ये आ गया पाँच दो सात बटा चार, ठीक है। लेकिन इतना समय भी इस क्वेश्चन में आपको लगाना था नहीं, इतना समय अगर आप इस क्वेश्चन में लगा रहे हो तो आप टाइम बर्बाद कर रहे हो। देखिए ग्यारह पार्ट यहाँ है, ग्यारह पार्ट यहाँ है, क्वेश्चन में देखो कहाँ पर ग्यारह पार्ट है, हो गया आंसर, है ना, क्योंकि सारे एक्सप्रेशन जो लिखे हैं सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखे हुए हैं। टोटल पार्ट फिर आपको ग्यारह चाहिए, यहाँ पर भी A plus B plus C का, है ना। सात और चार ग्यारह केवल चौथे ऑप्शन में आ रहा है, तो आपको कुछ और करने की जरूरत नहीं है। आप सीधे यह देख के कि ग्यारह ग्यारह आंसर लगा दिया एट फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि यहीं पर सेवन प्लस फोर इलेवन आ रहा है A plus B plus C, तो that has to be correct. Options को अगर आप एक्सप्लॉइट करते हो तो आप questions को बहुत कम टाइम में कर पाओगे, जिन क्वेश्चन को करने में आपको टाइम लगेगा।